ओम शान्ती पचीस तेन दोहजार तेस के मुल्ली है मुख्य रूप से बाबा ने कहा बच्चे तुम जिन के मुआफिक मुझे याद करते रहो तुम बाप और स्वर्ग को याद करने की सेवा करो यही तुम्हारी मदद है फिर कहा यह वंडर्फुल पाटशाला है जहां ग्य पतित पावन बाप तुम्हें ग्यान अमरित पिला कर पावन बनाते है आगे कहा श्रिम्मत पर भारत को हीरे जैसा बनाने की रूहानी सेवा करनी है गुप्त रिती से बाप को याद कर श्रिष्ट बनना है अपने आप से बाते करनी है रूह रिहान करना है बाबा आपने ज बाबा आपकी पढ़ाई से हम बिश्व का मालिक बनते हैं। आप नई स्रिष्टी रचते हो। इसके हम हकदार है। अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से। बाबा ने कहा मीठे बच्चे यह वंडर्फुल पाटशाला है। जहां तुम्हें ग्यान सागर पतित पावन बाप ग्यान अमरित पलाकर पावन बनाते हैं। ऐसी पाटशाला और कोई होती नहीं। प्रश्न है। बाप की कौन सी एक राय सुईकार करो तो बाप हर पल तुम बच्चे तुम जिन के मुआफिक मुझे याद करते रहो। खाते पीते चलते बुध्धी योग मेरे से लगाओ और सब तरफ से बुध्धी हटाते जाओ। तुम बाप और स्वर्ग को याद करने की सेवा करो। यही तुम्हारी मदद है। यह याद ही तुम्हें हिम्मत रखो तो बाबा हर पल तुम्हारा मददकार है। हिम्मते मर्दा मददे खुदा। गेत मुझको सहारा देने वाले। ओम शांती। बच्चों ने गीत सुना। यह बच्चे बच्चे कहने वाला कौन है। जरूर बच्चा कहने वाला बाप ही है। यूं तो दुनि भी जानती है कि बच्चे कहने वाला एक तो है परम पिता जिसको परम आत्मा यानी परमात्मा कहा जाता है। तुम सब बच्चे हो। तुम बच्चे मनुष्य से देवता वनने के लिए इस पाटशाल हमें पढ़ते हो। तुम जानते हो कि हमको बेहत का बाप पढ़ाते हैं, वो बाप भी है, तो टीचर भी है, मात पिता के बहुत बच्चे हैं, बच्चे तो बहुत बृध्धी को पाते जाएंगे, परम पिता परमात्मा बैठ पढ़ाते हैं, यह वंडर है न, ऐसी वंडर्फुल बिचत्र पावन है, वही ग्यान अमरित पिला कर पावन बनाते हैं, गाते भी है, पतित पावन आओ, तो जरूर यह पतित दुनिया है, और पावन दुनिया भी है, नई दुनिया, नए घर को पावन कहेंगे, फिर वही घर पुराना होना ही है, तो बच्चे जानते हैं, यह पुरान दुनिया है, नई दुनिया थी, वहां बहुत सुख था, बचों ने गीत सुना, वो तो सिर्फ भक्ती मार्ग में गाते हैं, तुम तो अब प्रेक्टिकल में हो, भक्ती मार्ग के गीतों को हम ग्यान में ले आते हैं, तुम बचे जानते हो, बाप सभी को वापिस लेने लिए आए हैं पतित पावन है तो पावन बना कर ले जाएंगे ऐसे ऐसे अपने से बाते करनी है यह जरूर पतित दुनिया है पावन देवताओं को बापावन सन्यासियों को पतित मनुष्य नमन करते हैं परन्तु पतित पावन बाप एक ही है सभी उस पावन बनाने वाले को याद करते हैं क्योंकि सारी दुनिया को दुख से लिबरेट करना यह बाप का ही काम है दुख कौन देते हैं वेकार वेकारों का नाम क्या है काम का भूत क्रोध का भूत अशुद्ध अहंकार का भूत शरीर को भी भूत कहा जाता है क्योंकि पाज भूतों का बना हुआ शरीर है आत एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है अब तुम बच्चे नई दुनिया भी देख रहे हो और उसके लिए पढ़ते हो मनुश्य भी समझते हैं विनाश होना है महा भारी लड़ाई लगनी है परन्तु फिर क्या होगा यह नहीं जानते क्योंकि गीता के भगवान को द्वापर में ले गए है राज योग तो गीता के भगवान ने सिखलाया श्री कृष्ण तो सिखला न सके गीता में श्री कृष्ण का नाम डाल उनको द्वापर में ले गए है यह है मुझारा हम तुम भी इस मुझारे में थे अब निकल आए है मनुष्य तो दुरगती को पाए हुए है हम अब ग्यान से सद्गती दिन में जा रहे है बाप कहते हैं मैं ग्यान सागर हूँ और कोई भी ग्यान दे ना सके ग्यान सागर एक को ही कहा जाता है फिर उनसे ग्यान गंगाए निकलती है शिव शक्ती ग्यान गंगाए कहा जाता है वो हो है पानी की गंगा जो बहती रहती है ऐसे तो नहीं पानी की गंगा जहां चाहे वहां जा सकती है नहीं तुम ग्यान गंगाए जहां चाहे वहां जाकर ग्यान दे सकती हो वहां ही ग्यान गंगा प्रगट हो जाती है बास्तव में का सार समझाते हैं हर एक धर्म का शास्त्र एक ही होना चाहिए जैसे श्रिमत भागवत गीता एक है, बाइबल एक है इब्राहम ने आकर इसलाम धर्म स्थापन किया, फिर उनके पीछे आते जाते हैं वो जो उच्चारन करते हैं उनका फिर बाद में वो सब शास्त्र बाद में बनाते हैं। बाप कहते हैं, यह वेद शास्त्र जब तब आदी, सब है भक्तिकल्ट, यह है ग्यान कल्ट, भक्ति की आयु अभी पूरी होती है, फिर बाप आकर ज्यान दे पतितों को पावन बनाते हैं, अब तुम जानते हो, अभी हम सो ब्राम्हन है, फिर हम सो देवता बनेंगे, 84 जन्मों का पूरा हिसाब किता बुद्धी में है, अभी हम ब्रम्हा मुख वन्शावली ब्राम्हन है, पहले हम शुद्र कुलके थे, अभी हम ब्राम्हन कुलके बने है, यह भी तुम ब्राम्हन ह जानते हो, देवी देवता धरम वाले तो कोई है नहीं, हिंदू थोड़े ही जानते के हम असुल देवी देवता कुलके थे, अभी हम शुद्र कुलके हैं, अपने धरम को भूल, धरम भरष्ट, करम भरष्ट, कंगाल बन पड़े हैं, अभी बाब द्वारा तुम बच्चों हम सो सो हम का अर्थ समझा है, हम सो आत्मा परमधाम की रहवासी है, यहां आकर पाड़ बजाते हैं, पहले पहले हम सत्यूग में देवता कुल में आए, फिर वैश शुद्र कुल में आए, फिर जाएंगे देवता कुल में, तुम जानते हो, कितने जनम किस कुल में रहेंग बाकी, बाबा एक एक जनम का तो नहीं बैठ बताएंगे, नटशेल में बताते हैं, बीज और जाड को जानो, बस बाप बीज रूप है, हम कल्प व्रिक्ष के भाती है, हम परमधाम से आए हैं पाड बजाने, सत्युक से लेकर चक्र लगाया, फिर और धरम वाले फलाने फला शोना है, तो सब आत्माएं वापिस जाती है, फिर अपने अपने समय पर नमबर वार आती है, धरम स्थापन करने, यह सब राज तुम्हारी बुद्धी में है, बच्चे कहते हैं बाबा, आप जो पढ़ाते हैं, उससे हम स्वर्ग के मालिक बनते हैं, आप जैसा सुख और कोई नहीं दे सकते, मनुष्य मात्र तो सब अलपकाल सुख देने वाले हैं, वो तो जानवर भी देते हैं, मनुष्य का जीवन तो अमुल्य कहा जाता है, मनुष्य ही देवी देवता बन सकता है, मनुष्य बिश्व का मालिक बन सकता है, बाबा, आपने जो सुख दिया है, वो कोई भी दे नहीं सकता बाबा आप तो हमको बिश्व का मालिक बनाते हो आप बिश्व के रचैता है तुम तो सिर्फ बाप को याद करते हो बस और कोई हठियोग आदी की बात नहीं तुम बाप के बने हो जानते हो बाबा नए बिश्व का रचैता है बाबा परमधाम से आये हैं Most beloved बाप है सब उनको याद करते हैं भल कोई भी धरमवाला होगा ओ Godfather, हे भगवान वा अल्लाह जरूर कहते रहेंगे बाप कहते हैं मैं सभी को सुख दे कर जाता हूं तब भक्ती मार्ग में मुझे याद करते हैं अभी फिर सुख देने आया हूं फिर आधा कल्प मुझे कोई भी याद नहीं करेंगे वहाँ माया रहती नहीं जो दुख दे तुम बिश्व के मालिक देवी देवता बन जाते हो तो तुम बच्चों की दिल में रा दिन यह रहना चाहिए बाबा आप हमको विश्व का मालिक बनाते हो हम हकदार भी है बाप नया विश्व स्वर्ग रचते हैं तो जरूर बच्चों को ही मालिक बनाएंगे न गौड फादर हेविन रचते हैं तो फिर हम सब हेविन में क्यों नहीं है सभी हेविन में हो तो हेल होवे ही नहीं यह तो हार जीत सुख दुख का खेल है नई दुनिया फिर पुरानी बनती है नया कौन बनाते पुराना कौन बनाते यह स्रिष्टी चक्र कैसे फिरता है यह बुद्धी में रहता है सत्यूग त्रेता में है सूर्यवन्शी चंद्रवन्शी फिर द्वापर में और और धरम इमर्ज होते हैं जो जिस प्रकार कल्प पहले हुआ है वैसे ही फिर रिपीट होना है तुम बचे जानते हो अभी फिर से सत्यूग स्टार्ट होने वाला है पुरानी दुनिया खतम हो नहीं आने वाली है मनुष्य समझते हैं यह दुनिया अजुन पुरानी होती ही रहेगी बहुत समय पड़ा है बाब कहते हैं तुम घोर अंधियारे में हो वेनाश सामने खड़ा है मैं आ गया हूँ पतित दुनिया को पावन दुनिया बनाने आगे तो कोई था नहीं अभी ब्रह्म्हा मुख से संतान पैदा होते जाते हैं प्रजा पेता ब्रह्म्हा के जरूर अनिक बच्चे होंगे जो बैठ पढ़ते हैं जिनको फिर देवता बनना है जो बाप से प्रतिग्या करते हैं पवित्र बनते हैं और स्वदर्शन चक्रधारी बनते हैं वही राज्य भागि लेंगे सब तो नहीं लेंगे बाकी सब अपना अपना हिसाब किताब चुक्तु कर वापिस जाएंगे बाबा देवता धरम की फिर से स्थापना कर रहे है और सभी धर्म विनाश होने है महा भारी लड़ाई भी सामने खड़ी है यह हिस्ट्री जोग्रफी का राज गीता का भगवान बैट समझाते हैं भगवान की महिमा अलग श्री कृष्ण की महिमा अलग है श्री कृष्ण को मनुष्य स्रिष्टी का बेज रूप वर्ल्ड ओल्माइटी ओथरेटी नहीं कहेंगे वर्ल्ड ओल्माइटी ओथरेटी एक है सूर्य वन्शी की महिमा अलग है चंद्र वन्शी की महिमा अलग है वैश और शुद्र वन्षी की महिमा अलग है, हर एक की महिमा अपनी है, चीफ मिनिस्टर है, गवर्नर गवर्नर है, सब एक समान थोड़े ही हो सकते हैं. यहाँ सब समझने की बाते हैं, मनुष्य थोड़े ही जानते के तुम भारत को स्वर्ग बनाते हो, तुम अपने लिए राज स्थापन कर रहे हो गुप्त रिती और नौन वालन से, ना काम कटारी की हिंसा, ना हाथ पाउं चलाने की, ना गोली मारने की हिंसा, तुम को कोई थियार आदी नहीं उठाना है, तुम ब्रामण जानते हो, हम बाबा की मदद से कल्प पहले मौफिक भारत को फिर से हीरे जैसा बना रहे हैं, यह है रूहानी सेवा, मनुष्य तो जिस्मानी सेवा करते हैं, हम बाबा की श्रिमत से श्रेष्ट बन रहे हैं, बाकी, सब मनु पुष्य मद से भ्रष्ट ही बनते जाते हैं, नीचे उतरना है जरूर, भक्ती भी पहले अवेभीचारी होती है, वेरी गुड भक्ती, एक की ही पूजा करते, फिर सेकेंड ग्रेड में देवताओं की करते, फिर तो कुत्ते, बिल्ली, पत्थर, मिट्टी, अधी, पाज भ आप तुमको अभेभीचारी योग सिखलाते हैं, ग्रियस्त वेवहान में रहते, खाते, पेते, सिर्फ बाप और वर्से को याद करना है, महनत सारी इसमें है, भल अपने घर जाओ आओ, सिर्फ गुप्त रिती से बुधी से याद करो, मुक्त से राम राम, अथवा शिवा नमह कहने की भी दरकार नहीं, सिर्फ बाप को याद करो, बाबा है गुप्त, ग्यान का सागर, सारे इस रिष्टी चक्र का उनको पता है, उनको कहा जाता है परम आत्मा, यह आत्मा है, इनको उस बाप से ग्यान मिल रहा है, इन सब बातों को धारन कर और फिर कराना बिचारे रास्ता ढूंडते रहते हैं, जानते नहीं हैं, तुम जानते हो, शांती धाम है निर्वान धाम, जहां से हम आत्माएं आती हैं, स्वर्ग है सुख धाम, नर्ख है दुख धाम मायापुरी, वो स्वर्ग विश्नुपुरी और यह नर्ख है रावन पुरी, बाप कहते हैं तुम सिर्फ बाप और वर्षे को याद करो बस अगर बीच में बुद्धी और तरफ चली जाती है तो उनको हटाओ खाते पीते चलते फिरते मुझ बाप को याद करो बहुत सहज है समझो बेलायत में कोई रहता है उनकी मेम साहब हिंदुस्तान में है तो दूर रहते भी उसकी याद बुद्धी में रहेगी न हम भी कितने दूर है परंतु बुद्धी से बाप को याद करना है जिससे बहुत सुख मिलता है और सबसे तो दुख मिलता है मनुष्य मनुष्य को कभी भी सदा सुख नहीं दे सकता बाप कहते हैं जिन्न के मुआफिक याद करते रहो बस बाप और सुर्ग को याद करो यही हमारी सेवा करो हम तुम्हारी सेवा करते हैं याद कराने की तुम फिर याद करने की सेवा करो यह राय, अंगीकार, अर्थात सुईकार करो यही तुम्हारी मदद है हिम्मते मर्दा, मददे खुदा यह याद ही तुमको स्वर्ग का मालिक बनाएगी कितना सस्ता सोदा है वो गुरु लोग तो बहुत धक्के खिलाते है एक ही सद गुरु जब आते हैं तो फिर कोई गुरु करने की दरकार नहीं रहती है गुरु पना ही निकल जाता है सभी सद गती को पा लेते हैं एक सद गुरु के आने से फिर अने गुरु करने की रसम रिवाज आधा कल्ब के लिए निकल जाती है फिर भक्ती मार्ग में वो रसम चलती है सत्यूग में गुरू कोई होता नहीं वहां अकाले मृत्यू कभी होता नहीं हेल्थ वेल्थ और हैपिनेस 21 जन्मों के लिए मिलती है ऐसे और कोई दे ना सके तुमको बाप द्वारा ही हेल्थ वेल्थ और हैपिनेस मिलती है भाकी, सब निर्वांधाम में चले जाते हैं अच्छा, मीठे मीठे सिखी लदे स्वादर्शं चक्रधारी बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मौनिंग रु茶णी बाब की HRNी बच्चों को नमस्ते और हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाब दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते बाबा नमस्ते धाना के लिए मुख्य सार पहला, श्रैमत पर भारत को हीरे जैसा बनाने की रुहानी सेवा करनी है गुप्त रिती से बाप को याद कर श्रिष्ठ बनना है दोसरा, अपने आप से बाते करनी है रुह रिहान करना है बाबा, आपने जो सुख दिया है वो कोई दे नहीं सकता बाबा, आपकी पढ़ाई से हम बिश्व का मालिक बनते हैं आप नई स्रिष्टी रचते हो, उसके हम हकदार है वर्दान है ब्रुकुटी की कुटिया में बैठ अंतरमुखता का रस लेने वाले सच्चे तपस्वी मूर्थ भव वेस्तार है जो बच्चे अपने बोल पर कंट्रोल कर एनरजी और समय जमा कर लेते हैं उन्हें स्वतह अंतरमुखता के रस का अनुभव होता है अंतरमुखता का रस और बोल चाल का रस इसमें राद दिन का अंतर है अंतरमुखी सदा ब्रुकुटी की कुटिया में तपस्वी मूर्थ का अनुभव करता है वो व्यार्थ संकल्पों से मन का मौन और व्यार्थ बोल से मुख का मौन रखता है इसलिए अंतर मुखता के रस की अलवकिक अनुभूती होती है स्लोगन है राज युक्त बन हर परिस्थिती में राजी रहने वाले ही ग्यानी तु आत्मा है राजी उक्तबन हर परिस्थिती में राजी रहने वाले ही ग्यानी तु आत्मा है अच्छा ओम शंती है अच्छा उन्हा Buck झाल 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 झाल